भगोड़े भारतीय उद्योगपति विजय माल्या मामले की मौखिक सुनवाई आज लंदन हाईकोर्ट में होनी है। अगर लंदन हाईकोर्ट द्वारा उसे अपील करने की अनुमति नहीं दी गई तो अगले कुछ दिनों में ही भारत को प्रत्यर्पित किया जा सकता है, यानी कि माल्या भारत पहुंच सकता है। माल्या ने 14 फरवरी को अपने प्रत्यर्पण की अपील खारिज करने के लिए कोर्ट में लिखित आवेदन किया था, जिसे 5 अप्रैल को खारिज कर दिया गया था। आज सुनवाई के दौरान विजय माल्या अदालत को यह समझाने की कोशिश करेगा कि जिला न्यायाधीश अपने मामले को राज्य सचिव के पास भेजने में गलती कर रहे थे। अब भगोड़ा कारोबारी विजय माल्या आज उस पर जो उस पर जो सुनवाई होने वाली है, उस पर तमाम लोगों की निगाहें टिकी हुई हैं कि क्या विजय माल्या भारत आ पाएगा या फिर नहीं। आज अगर विजय माल्या की प्रत्यर्पण की को खारिज करने की जो अर्जी है वो अगर लौटा दी गई तो विजय माल्या को भारत जल्द ही लाया जा सकेगा। और उम्मीद यही की जा रही है कि ऐसा कुछ हो सकता है और अगर ऐसा होता है तो जल्द ही विजय माल्या भारत की सरजमी पर होगा। भारत के बैंक, पंजाब नेशनल बैंक से 9000 करोड़ रुपए के घोटाले का आरोपी है भारतीय कारोबारी विजय माल्या।